Hello friends, welcome to my YouTube channel. तो फ्रेंड्स, आज की क्लास में मैं आपको जो error के टॉप 25 क्वेश्चंस हैं जो कि एग्जाम में आते रहते हैं वो आपको मैं आज कराने वाला हूं आज की वीडियो में। तो बने रहिए मेरे साथ इस वीडियो में और फ्रेंड्स वीडियो को स्किप मत करिए, वीडियो को पूरा देखिए। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं बिना टाइम वेस्ट किए। तो ये देखिए, पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर दिया हुआ है, my sister has read pages after pages of the Bible. यानी कि जो मेरी सिस्टर है वो बाइबल के पेजेस आफ्टर पेजेस क्या कर चुकी है, रीड कर चुकी है, यानी कि पढ़ चुकी है। आपको क्या करना है, सेंटेंस में error फाइंड आउट करना है। जनरली ये सारे क्वेश्चंस मैंने error के लिए हैं। ओके, तो आपको इसमें error बताना है कि सेंटेंस के किस पार्ट में error दिया हुआ है। तो देखिए सेंटेंस में बोला गया है my sister has read, यहाँ तक सेंटेंस करेक्ट है। Pages after pages of the Bible, after क्या है, आफ्टर हमारा प्रीपोजिशन है, आफ्टर क्या है, आफ्टर हमारा प्रीपोजिशन है, और पेजेस क्या है, पेजेस हमारा नाउन है। दोनों ही क्या है, नाउन है हमारे। जब कभी भी प्रीपोजिशन से पहले और बाद में अगर सेम नाउन यूज होता है, प्रीपोजिशन से पहले और बाद में क्या यूज होता है, सेम नाउन यूज होता है, तो वो नाउन किस फॉर्म में होना चाहिए, सिंगुलर फॉर्म में होना चाहिए। ओके, किस फॉर्म में होना चाहिए, सिंगुलर में। तो हम यहाँ से क्या करेंगे, इसको रिमूव कर देंगे, पेज आफ्टर पेज कर देंगे। तो my sister has read page after page of the Bible. तो ऑप्शन नंबर सी में क्या हो जाएगा, इसके में error हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने दिया हुआ है, question number two, I went to the temple with my parents, aunts and cousin sisters. यानी कि मैं जब टेम्पल गया, किसके साथ गया, my parents अपने माता पिता के साथ, आंट्स के साथ एंड कजिन सिस्टर यानी चचेरे बहन के साथ। तो देखिए जब कभी भी अगर सेंटेंस में बोला जाता है कि चचेरी बहन या चचेरे भाई के लिए, तो हम क्या लिखते हैं वहाँ पर, कजिन्स लिखते हैं। क्या लिखते हैं, कजिन्स लिखते हैं ओनली। कजिन सिस्टर या कजिन ब्रदर का यूज नहीं करते हैं। कजिन्स का मतलब ही होता है चचेरी बहन या चचेरा भाई। तो यहाँ से हम क्या करेंगे, सिस्टर्स को यहाँ से रिमूव कर देंगे। ओके, तो क्या हो जाएगा, कजिन्स हो जाएगा ओनली। तो ऑप्शन नंबर सी में इसके में ये error हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने, question number three, no porter being available he carried all his luggages himself. यानी कि कोई पोर्टर जो था वो अवेलेबल नहीं था वहां पर, he carried all his luggage यानी उसके सामान को ले जाने के लिए, और उसने वो सामान अपना स्वयं ही कैरी किया। आपको इसमें error फाइंड आउट करना है, बताइए सेंटेंस के किस पार्ट में error दिया हुआ है। तो देखिए सेंटेंस में बोला गया है no porter being available he carried all his luggages. तो देखिए लगेजेस क्या है, लगेजेस, लगेजेस हमारा अनकाउंटेबल है, लगेज क्या हमारा अनकाउंटेबल है। यहाँ से क्या करेंगे, मैं इसको रिमूव कर देंगे। क्यों करेंगे, क्योंकि अनकाउंटेबल का कभी हम प्लूरल नहीं बनाते हैं। तो क्या हो जाएगा, ऑल his luggage himself. तो ऑप्शन नंबर सी में इसके में ये error हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने स्क्रीन पर, ये देखिए क्वेश्चन नंबर फोर है आपके सामने, all the furnitures have been sold for a song as we were in a hurry to leave the town. आपको सेंटेंस में error बतानी है, बताइए।
All the furnitures have been sold for a song as we were in a hurry to leave the town. तो देखिए फर्नीचर्स क्या है, फर्नीचर, फर्नीचर हमारा अनकाउंटेबल नाउन है और क्या है, सिंगुलर है, तो यहाँ से हम क्या करेंगे, इसको यहाँ से रिमूव कर देंगे। ओके, अनकाउंटेबल का हम प्लूरल नहीं बनाते हैं, जब सिंगुलर है तो यहाँ से हम क्या यूज करेंगे, हैव की जगह पर हम यहाँ हैज यूज करेंगे। Okay, all the furniture has been. Next question है आपके सामने question number 5, the fans blade has broken and we must buy a new fan before disposing it. यानी कि जो फैंस ब्लेड है, जो फैन का पंखा ब्लेड है, वो क्या है, टूट गया है, ब्रोकन हो गया है। And we must buy a new fan, हमें क्या करना चाहिए, नया फैन खरीदना चाहिए, लेकिन हमें क्या करना चाहिए, पहले इसको डिस्पोज कर देना चाहिए, यानी निपटा देना चाहिए, अलग कर देना चाहिए। तो बताइए सेंटेंस के किस पार्ट में error दिया हुआ है। तो देखिए दी फैंस ब्लेड, फैन क्या है, फैन के सामने, फैन के पास क्या लगा हुआ है, एपोस्ट्रोफी लगा हुआ है। फैन क्या हमारा नॉन लिविंग थिंग है, और नॉन लिविंग थिंग के साथ हम कभी भी एपोस्ट्रोफी एस का यूज नहीं करते हैं। हम यहाँ पर क्या यूज करेंगे, दी फैन ब्लेड की जगह यूज करेंगे हम दी ब्लेड ऑफ फैन। क्या यूज करेंगे, the blade of fan. Non living के थिंग के साथ हम यूज करते हैं ऑफ का यूज करते हैं, एस एपोस्ट्रोफी एस का यूज नहीं करते हैं। The blade of fan has broken हो जाएगा, तो इसके पार्ट में क्या हो जाएगा, ये error हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने question number 6, all the evidences were against him and he was held guilty. यानी ऑल द एविडेंसेस, जो भी घटनाएँ थी, जो भी एविडेंस थे, वो सब उसके क्या थे, अगेंस्ट थे। आपको सेंटेंस में error फाइंड आउट करनी है, बताइए सेंटेंस के किस पार्ट में error दिया हुआ है। तो देखिए एविडेंसेस क्या है, एविडेंसेस, एविडेंस जो होते हैं वो क्या होते हैं, हमारे अनकाउंटेबल नाउन होते हैं, और अनकाउंटेबल का हम प्लूरल नहीं बनाते हैं, यहाँ से हम एस को रिमूव कर देंगे। और जब सिंगुलर है, अनकाउंटेबल सिंगुलर होते हैं, तो यहाँ से हम क्या करेंगे, वर की जगह पर हम वाज यूज करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने question number 7, this book is undoubtedly preferable than that and its printing is also comparatively good. यानी कि जो बुक है वो अनडाउटेडली क्या है, प्रेफरेबल है। आपको सेंटेंस में क्या फाइंड आउट करना है, error फाइंड आउट करना है। आपके सामने स्क्रीन पर चार ऑप्शन दिए हुए हैं, आपको चार ऑप्शन में से बताना है कि सेंटेंस के किस पोर्शन में error दिया हुआ है। तो देखिए सेंटेंस में बोला गया है this book is undoubtedly preferable. देखिए प्रेफरेबल अगर वर्ड यूज होता है या फिर प्रेफर यूज होता है तो वहाँ पर हम then का यूज नहीं करते हैं, क्या यूज करते हैं, टू यूज करते हैं। प्रेफर हो, प्रेफरेबल, जूनियर, सीनियर, इन सभी के साथ हम टू यूज करते हैं, then का यूज नहीं करते हैं। ओके, तो इसके ऑप्शन नंबर बी में क्या हो जाएगा, ये error हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने question number 8, you can trust, तुम विश्वास कर सकते हो this channel, यानी इस चैनल पर, फॉर the last news, जो लास्ट न्यूज थी चैनल की, उस पर आप क्या कर सकते हो, ट्रस्ट कर सकते हो। तो देखिए जो चैनल की लास्ट न्यूज होती है वो लास्ट न्यूज नहीं होती है, न्यूज जो होती है वो कभी भी हमेशा लास्ट नहीं होती है, वो क्या होती है, लेटेस्ट होती है। तो हम यहाँ से लास्ट को रिमूव कर देंगे और क्या यूज करेंगे यहाँ पर, लेटेस्ट का यूज करेंगे, लेटेस्ट न्यूज थी। ओके, नेक्स्ट है आपके सामने question number 9, Everybody knows that Radha is the most unique singer of this college. यानी सभी लोग जानते हैं कि राधा जो थी वो क्या थी, मोस्ट यूनिक सिंगर थी अपने कॉलेज की। आपको सेंटेंस में error फाइंड आउट करना है, बताइए सेंटेंस के किस पार्ट में error दिया हुआ है। तो देखिए सेंटेंस में बोला क्या गया है, everybody knows that the Radha is the most unique singer. देखिए मोस्ट यूनिक सिंगर जो है, यूनिक क्या है, यूनिक एक ऐसा वर्ड है, यूनिक क्या एक ऐसा वर्ड है, ये अपने साथ ना तो सुपरलेटिव डिग्री लेता है और ना ही क्या लेता है, कंपैरेटिव डिग्री लेता है। सुपरलेटिव एंड कंपैरेटिव डिग्री ये अपने साथ नहीं लेता, यूनिक जो वर्ड है। ओके, ये आपको ध्यान रखना है। और इससे पहले हम सुपरलेटिव नहीं लेता है तो यहाँ से मोस्ट को रिमूव करेंगे, और मोस्ट से पहले दी यूज होता है तो दी भी यूज करेंगे, क्योंकि यूनिक से पहले क्या यूज करेंगे हम, ए आर्टिकल का यूज करेंगे, दी यूज नहीं होगा। तो क्या हो जाएगा, everybody knows that Radha is a unique singer of the of this college. तो इसके ऑप्शन नंबर बी में क्या हो जाएगा, ये error हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके स्क्रीन पर question number 10, he doesn't have some money to buy a new machine so he is anxious. बताइए सेंटेंस के किस पार्ट में error है, he doesn't have some money to buy a new machine so he is anxious. तो देखिए सेंटेंस क्या हमारा नेगेटिव है, सेंटेंस क्या है, नेगेटिव है, ही डजंट हैव यूज हुआ है, और सम यूज करते हैं हम किसमें, पॉजिटिव में, पॉजिटिव सेंटेंस में यूज करते हैं। सेंटेंस हमारा नेगेटिव है और नेगेटिव में क्या यूज करते हैं हम, सम की जगह पर एनी यू का यूज करेंगे। क्या यूज करेंगे, एनी यूज करेंगे। और सम में पॉजिटिव सेंटेंस में हम सम यूज करते हैं और नेगेटिव में हम क्या यूज करते हैं, एनी का यूज करते हैं। नेक्स्ट है आपके सामने, this young lady is more beautiful but not so cultured as her sister. बताइए सेंटेंस में क्या error है, this young lady is more beautiful but not so cultured as her sister. बताइए सेंटेंस के किस पार्ट में error दिया हुआ है। देखिए सेंटेंस जो है वो क्या हमारा कंपैरेटिव है, this young lady is more beautiful है। देखिए ओके, ये मोर वर्ड से आपको पता चल रहा होगा सेंटेंस हमारा कंपैरेटिव डिग्री का है, और मोर ब्यूटीफुल है तो हम क्या यूज करेंगे यहाँ पर, बट की जगह पर हम क्या यूज करेंगे, देन का यूज करेंगे। More beautiful than not so cultured as her sister. Question number 12 है आपके सामने, he is wiser enough to understand your trick. He is wiser enough to understand your trick. बताइए सेंटेंस में क्या error है। देखिए सेंटेंस में यूज हुआ है इनफ, और इनफ अपने से पहले क्या लेता है, पॉजिटिव डिग्री का क्या लेता है, एडजेक्टिव लेता है। यहाँ पर देखिए वाइजर क्या है, कंपैरेटिव है, यहाँ पर क्या यूज होगा, पॉजिटिव डिग्री का एडजेक्टिव यूज होगा। तो वाइजर का क्या यूज करेंगे हम, यहाँ पर वाइज यूज करेंगे। He is wise enough to understand your trick. तो ऑप्शन नंबर ए में क्या हो जाएगा, इसके में ये error हो जाएगा। नेक्स्ट है आपके सामने, ये देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने question number 13, keep him at an arm's length lest you may not repent in the long run. आपको सेंटेंस में error फाइंड आउट करना है कि सेंटेंस के किस पार्ट में error दिया हुआ है। तो देखिए सेंटेंस में बोला गया है keep him at an arm's length, यहाँ तक सेंटेंस करेक्ट है। Lest you may not repent, तो देखिए लेस्ट जो वर्ड है, लेस्ट, लेस्ट का पेयर हम किससे बनाते हैं, शुड से बनाते हैं। लेस्ट का पेयर किससे बनाते हैं हम, शुड से बनाते हैं। और यहाँ किससे बना हुआ है, मे नॉट से बना हुआ है। मे से हम नहीं बनाते हैं, यहाँ से मे को नॉट को हम रिमूव कर देंगे तो क्या हो जाएगा, lest you should repent in the long run. तो इसके ऑप्शन नंबर बी में क्या हो जाएगा, ये error हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, question number 14, both the rich along with the poor are affected equally when prices of petrol and diesel increase. जब भी कभी पेट्रोल और डीजल के प्राइस इंक्रीज होते हैं यानी बढ़ते हैं तो पुअर्स यानी जो गरीब लोग हैं और अमीर लोग हैं दोनों ही अफेक्टेड होते हैं इक्वली। आपको सेंटेंस में एरर फाइंड आउट करना है। तो देखिए सेंटेंस में क्या दिया हुआ है, बोथ the along with. तो देखिए बोथ का जो पेयर बनाते हैं हम किससे बनाते हैं, एंड से बनाते हैं। और यहाँ पर क्या यूज हुआ है, अलोंग विद यूज हुआ है, तो हम यहाँ से अलोंग विद को रिमूव कर देंगे और क्या यूज करेंगे, एंड का यूज करेंगे। Both the rich and the poor. तो इसके ऑप्शन नंबर ए में क्या हो जाएगा, ये एरर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने question number 15, 10 years have passed that I returned from America and settled in India. यानी कि उसे 10 साल गुजर चुके हैं that I return from America, जब से वो अमेरिका से वापस आया और इंडिया में सेटल हुआ है। तो देखिए यहाँ पर जब से की बात आ रही है और दैट का हम यहाँ पर यूज नहीं करेंगे, क्या यूज करेंगे यहाँ पर हम, सिंस यूज करेंगे, क्योंकि जब से की बात आ रही है तो हम क्या यूज करेंगे, since. Since I return from America and settle in India. तो ऑप्शन नंबर बी में क्या हो जाएगा, इसके में ये एरर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ये देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने दिया हुआ है question number 16, she asked me that why I was not preparing for the civil service examination. यानी कि उसने मुझसे पूछा है कि that why I was not preparing for the civil service examination की तैयारी क्यों नहीं कर रही है। आपको सेंटेंस में एरर फाइंड आउट करना है कि सेंटेंस के किस पोर्शन में एरर दिया हुआ है। तो देखिए यहाँ पर डब्ल्यू एच वर्ड यूज हुआ है, डब्ल्यू एच वाई वाई यूज हुआ है, तो यहाँ पर हम दैट का यूज नहीं करेंगे, यहाँ से दैट को रिमूव कर देंगे। तो ऑप्शन नंबर ए में क्या हो जाएगा, इसके में ये एरर हो जाएगा, दो वर्ड एक साथ यूज नहीं होते हैं। क्वेश्चन नंबर 17 है आपके सामने, this is not such a complicated problem who can not be solved with determination. This is not such a complicated problem who can not be solved with determination. आपको सेंटेंस में एरर फाइंड आउट करना है कि सेंटेंस के किस पोर्शन में एरर दिया हुआ है। तो देखिए यहाँ पर सच यूज हुआ है, क्या यूज हुआ है, सच। और सच का पेयर हम किससे बनाते हैं, दैट से बनाते हैं। सच का पेयर किससे बनाते हैं हम, दैट से। यहाँ पर हु की जगह हम क्या यूज करेंगे, that use करेंगे। हु को यहाँ से रिमूव कर देंगे और क्या यूज करेंगे, that. This is not such a complicated problem that can not be solve with the determination. तो इसके ऑप्शन नंबर बी में क्या हो जाएगा, ये एरर हो जाएगा। ओके, अगला क्वेश्चन है आपके सामने क्वेश्चन नंबर 18। ये देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने question number 18, neither the doctor nor the nurses were asleep when he the injured was brought to the hospital. आपको सेंटेंस में एरर फाइंड आउट करना है, बताइए सेंटेंस के किस पार्ट में एरर दिया हुआ है। तो देखिए सेंटेंस में बोला गया है neither the doctor nor the nurses. देखिए नीदर का पेयर नॉर से बनाते हैं, ये बिल्कुल करेक्ट है। यहाँ पर neither the doctor nor the nurses were asleep, nurses है, वर भी प्लूरल यूज हुई है, ये भी सही है। Were asleep when the injured was brought to the hospital. I think sentence correct है, सेंटेंस में कोई एरर नहीं है। तो ऑप्शन नंबर डी क्या हो जाएगा इसका, ये राइट आंसर हो जाएगा। ऐसा नहीं है कि ज-, जरूरी ही सेंटेंस के किसी न किसी पार्ट में एरर हो, ऐसा भी हो सकता है सेंटेंस में कोई एरर ना हो, यानी कि नो एरर। अगला क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट है आपके सामने question number 19, scarcely we had reached the office when it started raining him in time. आपको सेंटेंस में error बतानी है, बताइए। तो देखिए स्कार्सली जो वर्ड है उसका पेयर हम किससे बनाते हैं, व्हेन से बनाते हैं। I think यहाँ सेंटेंस करेक्ट है। तो देखिए बोला गया है स्कार्सली वी हैड, जब कभी सेंटेंस में अगर स्कार्सली या हार्डली सेंटेंस के स्टार्टिंग में यूज होता है तो वहां पर क्या होता है, ये अपने बाद इन्वर्जन लेते हैं, यानी कि पहले वर्ब लेंगे उसके बाद क्या लेंगे, सब्जेक्ट लेंगे। तो क्या यूज होगा, स्कार्सली हैड we use होगा। Okay, scarcely had we reached the office. तो ऑप्शन नंबर ए में क्या हो जाएगा, इसके में ये error हो जाएगा। नेक्स्ट है आपके सामने question number 20, although these books are not useful but the students buy them because their seniors did so. यानी although these books are not useful but the students buy them because their senior, जब कोई सीनियर उनकी किताबों खरीदेगा तो जो जूनियर स्टूडेंट्स हैं वो तो अपने आप ही परचेज करेंगे, उनको देख ही देखा करते हैं जनरली। तो यहाँ सेंटेंस में देखिए ऑल्दो यूज हुआ है, और ऑल्दो का पेयर हम किससे बनाते हैं, बट से नहीं बनाते हैं। ऑल्दो का पेयर हम किससे बनाते हैं, येट से बनाते हैं या फिर कॉमा से बनाते हैं। तो although these books are not useful yet the students buy them. Next है आपके सामने question number 21, the loss of the jobs is regarded by some as an necessary evil in the fight against inflation. Inflation क्या होता है, महंगाई की जो दर होती है उसे बोला जाता है इन्फ्लेशन। यानी लॉस ऑफ जॉब, यानी जॉब के क्या लॉस है, is regarded by some as a necessary evil in the fight against inflation. बताइए सेंटेंस में क्या error है। तो देखिए यहाँ पर सेंटेंस में यूज हुआ है नेसेसरी, और नेसेसरी से पहले क्या यूज हुआ है, एन आर्टिकल यूज हुआ है। देखिए नेसेसरी वर्ड जो है उसका जो अगर नाउन का अगर साउंड का हम प्रोनाउंसिएशन करेंगे वो क्या करेंगे, नेसेसरी से नहीं न से करेंगे। और जितने भी नाउन के साउंड का प्रोनाउंसिएशन मैं आपको बता देता हूँ, अ से अंग तक आता है तो उसके लिए हम आर्टिकल एन यूज करते हैं। अगर क से ज्ञानी तक अगर आता है नाउन के साउंड का प्रोनाउंसिएशन तो हम क्या यूज करते हैं, ए आर्टिकल यूज करते हैं। तो यहाँ देखिए नेसेसरी का न से आ रहा है जो कि इसमें आएगा, तो इसके लिए हम क्या आर्टिकल यूज करेंगे, ए। यहाँ से हम क्या करेंगे, एन को रिमूव कर देंगे, ए यूज करेंगे यहाँ पर। ओके, तो इसके ऑप्शन नंबर बी में क्या हो जाएगा, ये error हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट है आपके सामने question number 22, he described about the incident in a very interesting way. He described about the incident in a very interesting way. आपको सेंटेंस में error फाइंड आउट करनी है, बताइए सेंटेंस के किस पोर्शन में error दिया हुआ है। तो देखिए डिस्क्राइब के साथ हम कभी भी कोई प्रीपोजिशन यूज नहीं करते हैं, डिस्क्राइब हो या कंसिडर हो, इनके साथ हम प्रीपोजिशन का यूज नहीं करते हैं। तो यहाँ से हम अबाउट को रिमूव कर देंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने question number 23, it is my pleasure to congratulate you for your success in the civil service examination. It is my pleasure to congratulate you for your success in the civil service examination. तो देखिए सेंटेंस में बोला गया it is my pleasure to congratulate, और देखिए कॉन्ग्रेचुलेट के साथ हम क्या यूज करते हैं, कॉन्ग्रेचुलेट के साथ हम यूज करते हैं ऑन प्रीपोजिशन का, तो यहाँ से हम फोर को रिमूव कर देंगे और ऑन यूज करेंगे। तो ऑप्शन नंबर बी में क्या हो जाएगा, इसके में ये error हो जाएगा।
नेक्स्ट है आपके सामने question number 24, the brave youth immediately jumped inside the river to save the drowning child. यानी जो ब्रेव यूथ था, यानी जो बहादुर लड़का था, बहादुर जो लड़का था वो क्या था, इमीडिएटली जम्प्ड कर गया, कूद गया, कहाँ पर, inside the river to save the drowning child. जो बच्चा डूब रहा था उसके, उसको बचाने के लिए वो कूद गया। कहाँ, रिवर के इनसाइड कूदेगा या रिवर में कूदेगा, ये आपको कॉमन सेंस लगाना है। देखिए जब भी कभी ये बच्चा अगर कोई भी डूबेगा तो वो कहाँ कूदेगा, रिवर में कूदेगा ऑब्वियसली। जब रिवर में कूदेगा तो क्या यूज करेंगे हम यहाँ पर, इनसाइड की जगह पर हम क्या यूज करेंगे, इनटू का यूज करेंगे। यहाँ से हम इनसाइड को रिमूव कर देंगे और क्या यूज करेंगे, इनटू यूज करेंगे। The brave youth immediately jumped into the river to save the drowning child. तो ऑप्शन नंबर बी में, ए में क्या हो जाएगा, इसके में ये error हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ये देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 25, ये हमारा लास्ट क्वेश्चन है आज की वीडियो का। She can cope up with any difficult situation as she is brave heart, यानी कि वो डटकर सामना कर सकती है किसी भी डिफिकल्ट सिचुएशन का, as she is brave heart, यानी कि उसका जो हार्ट है वो क्या बहुत बहादुर है वो। आपको इसमें error फाइंड आउट करनी है कि सेंटेंस के किस पोर्शन में error दिया हुआ है। तो देखिए सेंटेंस में she can cope up with use हुआ है, कोप अप विद यूज करते हैं हम, कोप, कोप विद यूज करते हैं, sorry cope up with use नहीं करते हैं, यहाँ से आपको रिमूव कर देंगे। क्या यूज करेंगे, she can cope with use होता है। ओके, क्या होता है, cope with any difficult situation. तो आज की क्लास में हमने ये टॉप 25 एरर्स के क्वेश्चंस करे हैं। आई होप आपको क्वेश्चन समझ में आए होंगे। अगर आपको किसी क्वेश्चन में कोई डाउट लगता है तो आप कमेंट करिए, कमेंट में पूछिए मुझसे। ओके, तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।